प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज Varanasi पहुंचेंगे और 6,611.18 करोड़ रुपए की 23 विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। इनमें काशी की 380.13 करोड़ की परियोजनाओं का उद्घाटन और 2,874.17 करोड़ की परियोजनाओं का शिलान्यास शामिल है। sigra stadium के दूसरे और तीसरे चरण का लोकार्पण भी होगा, जो 22 ओलंपिक खेलों की तैयारी, प्रशिक्षण और प्रतियोगिताओं के लिए सुविधाएं प्रदान करेगा। बाबतपुर एयरपोर्ट से प्रधानमंत्री हरिहरपुर स्थित आरजे शंकरा नेत्र चिकित्सालय का उद्घाटन करेंगे और कांची कामकोटि पीठ के शंकराचार्य शंकर विजयेंद्र सरस्वती की उपस्थिति में प्रबुद्धजनों से संवाद करेंगे। इसके बाद वे sigra stadium पहुंचकर देश भर की 23 परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। इन परियोजनाओं में Varanasi, बागडोगरा, दरभंगा और आगरा हवाई अड्डों के नए सिविल एनक्लेव का शिलान्यास तथा रीवा, अंबिकापुर, मां महामाया और सरसावा एयरपोर्ट के नए टर्मिनल भवन का उद्घाटन शामिल है, जिससे इन हवाई अड्डों की यात्री क्षमता 2.3 करोड़ सालाना तक बढ़ जाएगी। स्टेडियम में आयोजित जनसभा में 20,000 से अधिक लोगों के शामिल होने की उम्मीद है। ओलंपिक संघ के पदाधिकारी और 373 खिलाड़ी भी कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। प्रधानमंत्री की अगवानी के लिए राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और कई अन्य वरिष्ठ नेता एयरपोर्ट पर उपस्थित रहेंगे। प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं, जिनमें 24 आईपीएस अधिकारियों के नेतृत्व में एसपीजी, एनएसजी, एटीएस कमांडो और केंद्रीय खुफिया एजेंसियों की टीमें शामिल हैं। शनिवार को उनकी डमी फ्लीट का रिहर्सल किया गया और पुलिस आयुक्त मोहित अग्रवाल ने सुरक्षाकर्मियों को सतर्कता के साथ ड्यूटी करने के निर्देश दिए। प्रधानमंत्री की घोषणा के बाद 20 अक्टूबर से अन्न सेवा योजना की शुरुआत भी होगी। पहले दिन श्री काशी विश्वनाथ मंदिर न्यास की ओर से 3000 लोगों को भोजन वितरित किया जाएगा और योजना का विस्तार 5000 लाभार्थियों तक करने का लक्ष्य है। जम्मू कोठी स्थित रसोईघर की क्षमता बढ़ाकर प्रतिदिन 6000 लोगों का भोजन तैयार करने की योजना है।